आप देख रहे हैं TNB मंदरी चौक बनने को लेकर सभी की दिलचस्पी थी कि ये बनकर क्यासा दिखेगा मंदरी चौक लेकिन अब वो इंतजार खत्म होने को है मंदरी चौक का पहला लोग या यूं कहले कि मूल स्वरूप अब सामने आ गया है नकाशिदार इमारतों और खंबों के बीच में गरबगरी और स्वर्न शेकर दिखाए दे रहा है यहीं नहीं चुनार के गुलाबी पत्थरों से गरबगरी के चार ओर प्रदक्षिना मार्ग बनकर तयार है पुर्वी गेट भी लगबग बनकर तयार हो गया है गंगा के रास्ते गंगा जले कर भगत इसी पुर्वी गेट से मंदी चौक में प्रवेश करेंगी और बाबा के गरबगरी तक महुचेंगे खास बात यह है कि गंगा वियू ग्यालरी की इमारत भी खड़ी हो गई है गंगा व्यू ग्यालरी बनने के बाद काशी से जोड़ी वो पौरानिक मानिता भी अब हकीकत के रूप में नजर आने लगी है जिसके बारे में कहा जाता है कि प्राचिन समय में गंगा से ही बाबा विश्वनात तरबार दिखता था गंगा वियू ग्यालरी में खरे होकर परियाटक एक साथ मा गंगा और बाबा विश्वनात का दर्शन भी कर पाएंगे तक्रीबन 50,270 वर्ग मीटर में बन कर तयार हो रहे विश्वनात कोरिडॉर में मंदरी चौक के बाहर की सभी 24 भावनों की इमारते खरी हो गई है अब फिनिशिंग का काम जारी है इन भावनों में भोग शाला, कौफी शौप, म्यूजियम, मुमुक्षु भवन, यात्री सुविधा केंडर, टूरिस्ट केंडर, नील कंट भवन, आफिस और भी सब कुछ बन रहे हैं साथ तरीकी के विशीश पत्थरों का इस्तमाल किया गया है जिसमें बालेश्वर स्टोन, मकराना मार्बल, कोटा गरे नाइट और मैडोना स्टोन शामिल है मुखी कारपालक अधिकारी, डॉक्र सुनील कुमार वर्मा ने मिडिया को बताया कि 70 फिस्दी काम पूरा हो गया है सिविल का काम पूरा हो गया है, अब किवल, फिनिशिंग का काम चल रहा है उम्मीद है कि नवंबर तक काम पूरा हो जाएगा आपको बता दे डेश के प्रधारमंत्री खुद नर्दमोती भक्तों के लिए इसका शुबानन करेंगे जो देखते ही बनेगा